हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। बहुत दिनों से कमेंट्स आ रहा था कि सर आप सप्लीमेंट्री या रुक जाना नहीं का जो पेपर है उसमें किस तरीके से क्वेश्चन आएगा उसका वीडियोस प्रोवाइड कर दीजिए। हालांकि मैं जो नया सिलेबस चल रहा है उसका बीच बीच में वीडियो देता रहता था, जो पुराने वीडियोज मैं बना के रखता हूँ, स्टोर करके रखता हूँ। और ये सारे क्वेश्चन ऐसे सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं जो कि अभी रुक जाना नहीं का पेपर होगा और Supplementary Exam होगा, वो प्रश्न यहाँ से देख सकते हैं। हालांकि मैं आपको थोड़ा सा जानकारी दे देना चाहता हूं कि जब बोर्ड एग्जाम चल रहा था उस टाइम पर भी मैंने वीडियोस प्रोवाइड किया था और यही क्वेश्चन थे। कुछ बच्चे कहेंगे सर सेम क्वेश्चन है, बिल्कुल वही क्वेश्चन रहेंगे, कहीं से और तो आएगा नहीं। लेकिन इसमें भी ऐसे टॉप क्वेश्चन सेलेक्ट करूंगा जिससे आपको पढ़ना ही पढ़ना है कम समय में। जो क्वेश्चन मैं कह दूंगा उसे किसी कदर से आप लोग पढ़ लेना, उसको बिल्कुल इग्नोर मत करना बच्चों, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा तीन प्रश्न, ये जो आपको तीन प्रश्न दिख रहा, गास का प्रमेय, समांतर प्लेट संधारित्र, तो समविभव पृष्ठ, ये तीनों अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। देखिए एमपी बोर्ड का, अब देखिए क्वेश्चन तो मान लीजिए हम आपको पचास दे रहे हैं, साठ क्वेश्चन दे रहे हैं। अब जरूरी नहीं कि वहीं से आ जाए, लेकिन ये है कि आप पास हो जाओगे, बाकी आपको अपने अकॉर्डिंग भी पढ़ना है। यहां पर देखो बच्चों, श्रेणी क्रम समांतर क्रम जो संयोजन होता है संधारित्र का, इसे पढ़ लेना। शंट का नियम क्या है, सिद्धांत लाभ हानि। ये किरचॉफ का नियम वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, जिसे मैं वेरी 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 इंपॉर्टेंट कह दूं उसे किसी कदर से आपको तैयार करना ही करना है, ठीक। चलिए, किसी लंबी परिनालिका के लिए स्वप्रेरकत्व का व्यंजक, ये आपको तैयार करना है। ये देखिए ये वाले प्रश्न, ये जो तीन प्रश्न है अति महत्वपूर्ण है। अनुगमन वेग किसे कहते हैं, ट्रांसफार्मर, लंबी परिनालिका के लिए स्वप्रेरकत्व का व्यंजक अति महत्वपूर्ण है, ठीक। इसके बाद बच्चों लॉरेंज बल है, एम्पियर का परिपथी नियम है, एलसीआर परिपथ है, ये सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन है। इससे भी ज्यादा सेलेक्ट करोगे तो फिर हो सकता है कि आप लोग पेपर में वही कंडीशन हो जाए जो कि अभी आपका हुआ है। कहने का मतलब आप जो उम्मीद नहीं किए थे वैसा आपका रिजल्ट आ जाएगा। कारण है क्योंकि जो चाहिए वो पढ़ते नहीं हो आप लोग, है ना, कुछ और पढ़ के जाते हो। यहाँ पर देखिएगा, दो आवेशित चालकों को जोड़ दे तो उसमें ऊर्जा हानि कितना होता है, कूलाम की व्युत्क्रम वर्ग का नियम, विद्युत वाहक बल विभवांतर में अंतर, वन डी ग्राफ जनित्र है नहीं। अन्योन्य प्रेरण किसे कहते हैं, दो लंबी परिनालिका के लिए अन्योन्य प्रेरण का व्यंजक, स्व प्रेरण और अन्योन्य प्रेरण में अंतर, स्वप्रतिरोधकता किसे कहते हैं, उदाहरण, इसको आप मत पढ़ना, अभी रुक जाना नहीं के लिए मत पढ़ना, लेकिन लेंज का नियम पढ़ के ही जाना। अन्योन्य प्रेरण पढ़ लो, स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण में अंतर पढ़ लो, इसे स्वप्रतिरोधकता नहीं पढ़ोगे तो भी चलेगा, ठीक है बच्चों। चलिए यहाँ पर ट्रांसफार्मर आपने पढ़ लिया तो अंतर तो वैसे भी आप लोगों से बन ही जाएगा। प्रकाश का परावर्तन ये तो बहुत आ, पहले टेंथ क्लास में आपने पढ़ लिया है तो ये वैसे भी बन रहा होगा, ठीक है। उपचाई अपचाई में अंतर ये आपसे बन ही रहा होगा क्योंकि ट्रांसफार्मर में ही आता है ये। बायोसेवर्ट का नियम कभी-कभी आ जाता है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर बल का व्यंजक निकालना है।
बायोसेवर्ट के नियम की सहायता से ऋजुरेखीय धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र, ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है, ये 24 नंबर मत पढ़ना आप लोग, ठीक, अभी मत पढ़ना क्योंकि कम समय में कैसे पढ़ोगे यार। ये जो प्रश्न है ये तो आपका केमिस्ट्री का है, ठीक है। ये एक, ये जो किरणें हैं, दृश्य प्रकाश, अवरक्त तरंग, गामा किरण, पराबैंगनी, रेडियो किरण, इनके बारे में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है। दो समविभव एक दूसरे को नहीं काटते, क्यों नहीं काटते, इसका रीजन क्या है, तो समविभव पृष्ठ की जब गुण पढ़ोगे तो वहां पे आपको समझ में आ जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र, ये परिभाषा वगैरह दो दो नंबर वाले क्वेश्चन, तो ये विद्युत क्षेत्र रेखा की परिभाषा, चुंबकीय क्षेत्र रेखा की परिभाषा, ये सब छोटे छोटे क्वेश्चन है, इसे आप लोग दो दो मिनट में तैयार कर लोगे। चौक कुंडली कभी कभी पूछ दिया जाता है, ठीक है। देखिए बच्चों, यहाँ पर एक प्रत्यावर्ती धारा जिसमें एक संधारित्र जुड़ा हो, तो उसके लिए फ्रेजर आरेख, कलांतर, प्रतिघात निकालना है। Dynamo very very important, Wheatstone very very important है। विशिष्ट प्रतिरोध और प्रतिरोध में अंतर सिद्ध कीजिए, ये सारे क्वेश्चन देख लो आप लोग, ठीक है। दर्पण सूत्र very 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 important है। वोल्ट मीटर में अंतर वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चुंबकीय बल और विद्युत बल में अंतर उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे आप लोग पढ़ना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। प्रत्यावर्ती धारा, दिष्ट धारा में अंतर, दंड चुंबक, अच्छी निरक्षी का व्यंजक, इसमें भी आप लोग पढ़ लेना, अच्छी निरक्षी तो पढ़ ही के जाना आप लोग। विद्युत चुंबकीय तरंग किसे कहते हैं, अवतल पृष्ठ के लिए बर्तन सूत्र, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। प्रकाशिकी से क्वेश्चन पूछना ही पूछना है। गाउस का नियम लिखिए, और किसी रेखीय आवेश के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, अन्योन्य प्रेरण, स्वप्रेरण, चुंबकीय फ्लक्स किसे कहते हैं, सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड है। लेंज का नियम दोबारा क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। गोली दर्पण के लिए वक्रता, त्रिज्या, फोकस दूरी में संबंध, इसे आप मत पढ़ना, वास्तविक दूरी और आभासी गहराई में संबंध, ये तो ना महत्वपूर्ण नहीं है, छब्बीस छप्पन नंबर, ठीक। एक प्रेरकत्व जुड़ा हो तो इसे तैयार कर लेना, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। श्रेणी क्रम में जुड़े संधारित्रों का, ये तो मैं क्वेश्चन दे चुका हूँ, ठीक है। संधारित्र श्रेणी क्रम समांतर क्वेश्चन दे चुका हूँ, ये भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है। ये समांतर प्लेट संधारित्र यदि आपने पढ़ा है तो इसके बीच जब माध्यम रखते हैं तो इसे आप नहीं पढ़ोगे तो भी चलेगा, ठीक है। यहाँ पर एक क्वेश्चन है, छिप गया भाई, छिप गया, कहाँ गया, हाँ। माध्यम युक्त समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक, यदि समांतर प्लेट संधारित्र बन रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और उसके विभव में संबंध बताइए, अनुगमन वेग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आया था अभी, सेलों का आंतरिक प्रतिरोध वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लेंस निर्माता सूत्र very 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 important है। सेलों का श्रेणीक्रम संयोजन आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन वेरी वेरी वेरी, ये भी, ये सारे के सारे महत्वपूर्ण है। ये चारों क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण है, अति महत्वपूर्ण है, ठीक है। तरंगों के अध्यारोपण का सिद्धांत, ये इतने छोटे छोटे मतलब लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन है बच्चों। अध्यारोपण का सिद्धांत, साबुन का बुलबुला, ये आपके लगभग प्रकाशिकी तक के क्वेश्चन है, है ना।
इसके बाद भी दो दो अंक वाले प्रश्न कहोगे तो मैं ला दूंगा, लेकिन फिलहाल अभी तो इतना तो तैयार कर ही लेना, क्योंकि अभी आगे के जो चैप्टर हैं उनके क्वेश्चन यहाँ पर नहीं दिया हूँ। जैसे आपका पी एन पी और वो सॉरी अर्ध तरंग दिष्टकारी रूप और पूर्ण तरंग दिष्टकारी रूप, पूर्ण तरंग दिष्टकारी रूप और अर्ध तरंग दिष्टकारी रूप, ठीक है। संधि पी एन संधि डायोड का अर्ध अर्ध तरंग दिष्टकारी रूप, पूर्ण तरंग दिष्टकारी रूप और प्रकाश विद्युत प्रभाव, ये सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड हैं। लेकिन फिलहाल अभी ये क्वेश्चन है, बहुत सारे डिमांड आ रहे थे कि सर क्वेश्चन नहीं दे रहे हो, तो अभी इतना तैयार करो। आप लोगों के लिए ऐसे बीस पच्चीस सेलेक्टेड क्वेश्चन लाऊंगा कि उतना यदि आप पढ़ लेते हो तो सफिशियंट आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे। लेकिन यदि इसका आपको नोट्स चाहिए भाई, तो नोट्स आपको सौ रुपये में दिए जाते हैं फिजिक्स का। यार पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, सौ रुपये एक होटल में भी खर्च कर देते हो, लेकिन नोट्स के लिए सौ रुपये इतना महंगा पड़ता है बच्चों को, लगता है सारा चीज़ हम ले रखें, उसके पीछे मेहनत कोई नहीं देखता है। सौ रुपये में नोट्स ले सकते हो। कंटेक्ट नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine, ये मेरा पर्सनल नंबर है, इसमें व्हाट्सअप करके पेमेंट करके आप नोट्स ले सकते हैं। यही मेरा फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम नंबर है। तो बच्चों आप लोगों को नोट्स लेने से क्या होगा, कोई भी क्वेश्चन दिया उसका आंसर मिल जाएगा, भटकने की जरूरत नहीं होगी और कम समय में आप रिवीजन भी कर पाओगे। तो प्रॉपर रूप से नोट्स है, क्वेश्चन तो सबको दे देते हैं लेकिन नोट्स की जरूरत होती है, नोट्स प्रॉपर रूप से होना चाहिए। तो नोट्स लेकर तैयारी करते रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।